तुह तुह से लोग ऐसे अमकर के लिए तरसते हैं तुम तो निरा बेव कुफ है बैठता क्यों नहीं है मैं सोच रहा हूँ यार तू टांगों से सोच रहा है वो बैठ के क्यों नहीं सोचता यार मुझे नहीं अच्छा लगता यह सब दिन पर जिस शक्स की डांटा पर सुनो रात को उसी के साथ दिनर करो ओए ओए ओपेंडू और तुझे बॉस ने थोड़ी बलाया है दिनर पर तुझे तो उसकी साथजादी ने बलाया है या एक तो मेरी समझ में यह लड़की नहीं आती है मुझ पर इतनी मेरबान क्यों है क्योंकि आप बहुत बेब कुफे लिख ले वो लड़की तुझे पसंद करते हैं पसंद यू मेन अब यस यस तेरी किसमत का चपर चर्चरा रहा है जिस दिन यह चपर पढ़ गया ना हर तरफ हर तरफ दॉलत की रेल पेल यानि धकम पेल चुरू हो जाएगी तरीन साथ को पता चल गया ना कि मैं उनकी बेटी के साथ तौबा कर तौबा दर्वाजे की बज़ए खिर्की के रास्ते नौकरी से निकालेंगे और उनका तो दबतर भी छटी मन्जिल पे है वैसे मुझे तो लगता है कि मौसूफ खुद भी तुझे पसंद करते हैं क्या बग्वास कर रहा है वो अपनी बेटी के लिए है पार आल मैं नहीं जाओंगा सुवज अब मिले के तू क्या कईगा कुछ भी कह दूँगा हलो हलो सिकंदर साड़े आठ भजने आप पर भी तक आए क्यों नहीं जी मैं आ रहा हूं जी बार बार आपका पूछ रहे है जी मैं बस आ रहा हूं हा रहा हूं हुआ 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 है अब तो जाना ही पड़ेगा यार तू ऐसा करके अपनी को अच्छी थी शेवट निकाल दे है मैं जारा दुबारा शेव कर रहा हूं है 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 यह यह गाओं आप भी वेसे यह जैसे चाली साल प्याले हुआ करते था जी सर्थ आपको भी गाओं मेरें राओं हाहा चार सदा के करीब एक चोट एसा गाओं था मुएं से शेयराया था मैं हाहा शेयर कागया यहा तोंट मेक में नॉस्टेल्जी कर दस बचके तुमारे सुने का ताइम ओगे शुबापस नी जाना तुमने कम आई डैरी कल ते संबेर संडे और यह मंदव पंक्चुलिटी इस माइ प्रिंसिपल को अच्छा बनाइस हो है मेरे बड़ में जाने का ताइम होगे में चलता हम गए गड़ नाइट और सम्फ इसकोगे ज़िए बार को रहो गड़ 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 अब नाइट अब नाइ अश्या है यह ना? नाही चुक्रिए आप सुखे आप, मैं आप चलूँगा लेकिन आपके पास ले शायद गाली भी नहीं, छले मैं आपको ट्रप कर देती है शायद नहीं मेरे पास यदिनन गाली नहीं है लेकिन बाद सुखे आप मैं आप चलूँगा जोडरी जी जोडरी जी बाउस सकंदर ने वाख़ी शहर में ब्याद कर लेया तो फिर हम क्या करूंगे जी क्या किया करते हैं ऐसे मौकों पर गारतों वाले मैं ता आपकी बात का रहा हैं जी बोड़े इसका मतलब वही तो नहीं जो मैं समझ रहा हूं तोबा तोबा जी मेरी जबान न जल जाए अच्छा ता फिर क्या करूंगे जी करना क्या है गोली मरवा देंगे सकंदर को और फारे करवा देंगे उसकी बेहन सफिया को जे मीरू की बात गलत होई और बाउ सकंदर बाक्री आ गया फिर क्या करूंगे जी फिर सकंदर की जान भी बच जाएगी और उसकी बेहन का घर भी बस जाएगा ओए जित्ते तुने मुंशिया नैत की बेटी को रास्ते में रोका तो क्यों ओए नहीं जी रोका तो नहीं था जी मैं तो हलकी जी बात की थी रुकता खुद बाखुद गई थी क्या बात की थी तुने प्राइवेट बात जी क्या बकवास कर रहा प्राइवेट का कुछ ल तो तुम्हें पता नहीं कि चौदरी इस गाउं में क्या इज़त है आहां जी है मैंने था बस हल्की जी अरज की थी उससे और कि भी नहीं नहीं मेरे बीबी भी गुजर गई तेरा दूजर गया मेरे ना दो बोल पड़ा लो इसमा क्या खरापिया जी शरामा का शरामा जी एप इसमें तो कोई खराबी नहीं खैर मैं बात करूंगा चले यह उकातादा करके लाँ आप अचा जी मॉला कोछ रखे जी जाओदरी जी ऐए ऐ हालत पूतेर जी क्या ख्याल है सकंदर आएगा पता नहीं आपा जी बड़ा डिल लड़ हला बोल रहा है क्या बात क्या है बात क्या हो नहीं है अच्छा भला घर उजार के रख दिया तुम्हारे रीतों रवाजोने उसका देखो एक कमंखली अगर इसकी बेहन का घर आबात नहीं हो सकता नहीं तो उसकी बेहन भी आबात नहीं हो सकती क्यों है खालत जी अब माजी, मैं दो दिन और देता हूँ, वो के देना अपनी सास नजमा को जाकर, कि खत लिखकर अपने बेटे को बुलवा ले, एक हफ़ते के अंदर वो ना आया ना, तो उसकी बेहन के काज़ उसके घर पहुंच जाएंगे. आप आये, प्लीज, क्या बात है, सिकंदर, आप किसी गहरी सोच में थे, थे थे, थे ना, चे नहीं, कुछ तो है, मेरी माँ बिमार है, मुझे चुटी चाहिए, बस, इतनी सी बात, वो कहीं, आमें, खुदा ना खास्ता, उनकी तबित ज़्यादा खराब तो नहीं, पता नहीं, ये तो, जा के बता लगेगा, लेकिन मेरा जाना बहुत सरूरी है, हाँ, तो जाए, प्रॉब्लम क्या है, आपके ड़ी, में, मैसे तरीन, वो छुटी नहीं देंगे, हाँ, तो डैडी को बताना ज़रूरी है क्या? ये कैसे हो सकता है, भला, हो क्यों नहीं सकता, भई, आप नवाप शावाले स्टॉक चेकिंगे बहाने तो जा सकते हैं, लेकिन वह तो बादी साब जा रहे हैं, अब वो नहीं जा रहे हैं, ओके लेकिन मुझे तो गाँ जाना है, देखिये, आप गाँ जाएगे, और वापसी पर एक बिन स्टॉक चेक कर लीजी और बस, लेकिन मुझे तो वह तीन चार दिन लगेंगे, तीन चार दिन आप नवाब शाह पहुचने पर बिमार नहीं हो सकते पिल्कुन आपने तो मेरी बहुत बड़ी मुश्किल बहुत आसान कर दी लेकिन आप में मुझे बड़ी मुश्किल में डाल दिया तो गाउं जाने की छुट्टी मिल गई पजर्याय मिस फरहाना सरी मैं से जो को बज़े यह समय नहीं हा रही कि तु गाउं जाके करेगा क्या क्यों तुझे नहीं बता कुछ उद्धावा क्या था थूड़ी कंफूजन से है क्या कंफूजन है जिनाथ को तू कहूं जाके अपनी वो भेन की नन से शादी करेगा ना क्या नाम था उसका गुल्चन हाँ गुल्चन से वही जो तुझे नापसंद है नापसंद नहीं है लेकिन मैं उसे शादी भी नहीं करना चाहता अबरार तू खुद पता मैं ऐसी लड़की से कैसे निभा कर सकता हूँ जिसके बारे में मैं कुछ जानता ही नहीं कि उसके ख्यालात क्या हैं उसके आदात क्या हैं तू मना कर दे ऐसा भी नहीं कर सकता क्योंके वो सफिया को सारी जिंदगी के लिए घर बिठा देंगे अबराज जब तू सब कुछ जानता है तो ये एहमकाना सवालाग क्यों कर रहा है सिकंदर मुझे ये समय आती कि तेरा बनेगा क्या बाराज जो भी तेरा दिल चाता है तू कर हाँ तरीन साप को इस शादी के बारे में कतन निर्म नहीं होना चाहिए वरना वो बुड़ा खड़े खड़े तू ये दफ्तर से बाहर निकाल देगा पता है पता है अच्छा बात सुन तू शादी के बाद अपनी बीबी को इस्लाम बद लाएगा पता नहीं वैसे मेरा तो मश्वरा यही था कि तू ना लेकिया था और भाई तूम कुछ बिर ख कि दूसरी पहली किसके लिए ती जिसके लिए थी वो पी रहा तो मेरी जाये का है अम्मा से पूछू ना कभी कबार मेरा दिल चाहता है कि मैं इस बुड़े की नौकरी छोड़ के तुझसे शादी कर लो और गिन गिन के बदले लूं तुमसे अब मजाज दुरूस्त कर कि अब या तो तुम्हारा भाई कुल्षन से शादी करें या फिर तुम अपनी मा के घर बैठी रहूंगे कि सफिया कि बाहर का दर्वासा बंद कर दिया बिठी तर्वासा बंद कर लो बिची बहुत रहत हो गई कि अब कर दो अब तक का दिया होता है कि क्यों वाकि उसने सामाबादी शादी कर लिए कैसे मुझा बाते मुझसे निकालती है सपिया कि नहीं आएगा कि आज नहीं तो गल्स जरूर आएगा बेटी कि अब तो सुचा है बहुत रात हो गई कि अब खेर करेगा बीची अब खेर करेगा इक खिड़की भी बन कर ले अच्छी अब कि अब कि अब कि अब तक जागरें पिशले तीन चाहद दिन से मैं वक्त मुकररा पर सूनी सका लेकिन कोई परेशानी वाले बात नहीं है कि अब आप वजा जानता हम आप वजा जानते हैं क्या वजा तूम इसकी वजा तूम इसकी वजा तूम मैं अब आदी पराना मैं चाहतूम के अब तुम्हारा शादी हो जाएं मुझ पतर है मैं जानतूम के तूम बेतनी समझे के वेरे बात में सकरोबार को वड़ी अची तरह से संवाल लोगी लेकिन पर भी मैं समझता हूँ के इस सुसाइटी में औरत के साथ एक मजबूत हाथ होना चाही आयू लिस्निंग जी जी डाड़ी मैंने बहुत वाक की है कभी किसी नशे मशे कुआत नहीं लगाया हमेशा मैंने वह काते कार की पाबंदी की है झाय है प्रोल यादी यादा मैं मुछ मत शिर्टल लेकिन मुझे ये सूच कर वैशत होती है कि मेरे बाद तुम अकेली इस तुनिया से कैसे लड़ोगी टैदी प्लीज अप मुझे नविस करे पतने ही पतने होती है कि अपर पतने है किसी को पसंप करती हो नइंकरती हो लेकिन मेष चर्मेक्षको अपसंप करता हो इसी कश्मे कश्मे में तीन चार दिन से रहा के तुम से ये बात करूँ या ना करूँ जैसे जैसे आप कहें लैरी परना इस शेयर में तुमारे लिए अरिश्टों की कमी नहीं है लेकिन दालत के तबस में किसी अमीर करने में तुमारे शादी नी करना चाते चाहिए शादी स्वज़ असे के में खुद लूर मेरल कलास या तक पाचाम कर चो रो इस पाद को ये बताओ के ये सिकाद लेकास लारका है अच्छा लड़का है बेवफूफ मैंने भी बहुत सोच समझ कर ये पैशला किया हरद में अपने आपको बहुत हलका महसूस कर रहा हूँ इसमस अ arrangements अ कि मिस अ क मिस gli अ की बाहर को टॉचान इसमस कर ले pace इसमस कर दो कर दो कर दो कर दो ताली दे थले बैके, हां बैके, ओ माहिया वे माहिया, आकर ये प्यार दी अंगल्ना, आकर ये प्यार दी अंगल्ना, गल्डी होगी, सरकार? भी ओ, मेरे आगे क्यूं चल रहे तू? पिछ चालदां ता, अगय चालदां फिसल्ना ना कर दो ब्रबरा लग्दा फे तु भाकी मुझे व्यागार करना चाते, अःव रशूड़ां, southwest के तंगू को यकीम ब्वान कर दी रहाट वे तो मैंनु बता सटाम लेखे तुमा बड़ा मुश्किल है सारी हयाती की बात है तुम अजमांक ही देखला बहुत राजी रहूंगी मेरे नाल अच्छा चल ये उठा जरा घर तत पहुंचा तुमाप करें इदा मा क्या बने होया लगदा माच जा साग है इसमें पूँ अपने ना सारा साग तुसी रोज़ खा लेने है समल के दिते तेरी तो टांगे कहा आप रही है तुमेनु क्या समझा होया है सुची तारा पला के जुआन कीता मैनु मेरी माने अब की हो गया मैं क्या जरा दाम लेला तुमेनु थकी हुए लग दिया मैं मुझे तो प्रण लेख दर नहीं उठता आया अब तैनु क्या कहां आए जवान मर्दा से औरता वाले कामल है रही है कोई पूर्स मकाबले कोई जीन का पूकरानु कैं कोई देशत गर्दी पड़ी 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 मगया दिते दिते आज मेरा बेटा जरूर आएगा आएगा ये लूँ तुम ये ठपड़ी बेंड के दफतर में काम करते हो या कुष्टी करते हो सारे बटन तूटे वे थे सारा मैं कभी कबार ये सोचता हूं कि अगर तुम और खाला ना होती तो मेरे सेर में क्या बनता है खाम खाम मखन मत लगाओं तुम लोग मेरे लिए फरिश्टे हो फरिश्टे चूट तुम्हारी कसम अच्छ अच्छ ये बताओ कि अगर मैं खाला से तुम्हारे बारे में बात करूं तो तुम्हें कोई इत्रास होनी क्या बात करोगे तुम्हें तुम्हें शादी कर ली तुम्हें इसी वक्त दफ्टर से निकाला जा रहा है क्या सूच रहे हो बताओ ना क्या बात करोगे अमा से किया बात करूं ना, कौनसी बात, तुम बैटी-बैटी मेरा मूँ क्या देख रही हो, जाओ इहां से तुम हारा मूँ देख रही हो, किसी गरत पहमे मेना रहना और यह जो तुम अथे रंग पे इतना इत्रापते हो ना, यह न इत्रापते हो तुम एक अच्छी बिस्नस वोमन बन सकते हो, तुम एक अच्छी बिस्नस वोमन बन सकते हो आवो, क्याना मैं वो, सिकंदरा वापिस नी आया न वापशा से आप, आप, आम सारी डैरी, शायद मैं आपको बताना बुल गई थी, उसका फोन आया था, उस पिचारे की तबियाद बहुत खराब है वो, कब कैसे अब रास्ते में कुछ पहते हाती होगी ती शायद, हो इसी, चलो चे उसकी जगा पे मैं कुई और बंदा बेजवा देता हूँ, सुब ऑफिस से फून करोंगा, ने ने रारी, इसकी कोई जूरोत नहीं है, मैंने सब कुछ मैनेज कर लिया, डोंट वरी, अच हिस टूरो कभए लुए, ऑड़ हmos दे माँ भी कता हुआ ऑड़ो, अच मैंने,हु जी कि वहे जोúp आना वाइय, होगा लिया ऑज किसे य्टो फूहे, कर ही ज्युए, हritis, वहुए, यह ज्युए, चाईओ सुछ नहीं हुए, उजुए, ब कर दूरो, तो मैंने नौरो तुम्हारी और उसकी अंगेजमेंट अनूश कर दूँ उसके बाद चौदरी सिकंदर खान तुम्हें ये खुद पहनाएगा उन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था हसमत चाचा तो खैर सर्फ चौदरी हैं लेकिन खालत को सोचना चाहिए वो तो पड़ा लिखा है अब छोड़ इन बातों को तू आगिया है ना साब ठीक हो जाएगा लोगों ने तो पता नहीं तेरे बारे में कैसी कैसी फुदूल बातें पहला दी थी अमा बदले की इस शादी ने हमेशा के लिए हमारी गर्दनों पर खौफ की एक तलवार नहीं खड़ी कर दी एक बार तेरी गुल्शन से शादी हो जाए ना फिर मैं देखूंगी कि ये चौदरी अजमत कितना बड़ा चौदरी है फिर क्या होगा औरतका एह तैसाल होगा और क्या कि अमा अमा किसी तरह ये शादी डल नहीं सकती इस डल सकती है क्यों निव डल सकती भैन को सारी जिंदीगी के लिए घर बिठा ले डल जाएगी मैंने तो सिर्फ एक बात की थी तुम लोगों का जो ची मैं आए को करो लेकिन जो करना जल्दी करो क्योंकि मुझे सिर्फ चार दिंकी छुटी में लिए तुम तो बिलकुल फिकर ही मत कर इधर भी सारी त्यारी और उदर भी सारी त्यारी मुकमल है तो देर की तक बज़े ही नहीं है बखकेट, जृद फिर क्या होगा, और ओरत का ईहसते साल ही होगा और क्या अम्मा अम्मा िेति करें ये शादी दल नहीं सकति यजग है त Kir sing, क्यों फिक्यों नहीं बखकी सारी सिंदी की के लिए घिषा लिहार प्याइगी मैंने तो सिर्फ एक बात की ती तुम लोगों गा जो की मैं आर लेकिन जल्दी करो क्योंके मुझे सिर्फ चार दिंग चुटी मिली है तू तो बिल्कुल फिकर ही मत कर इधर भी सारी त्यारी और उदर भी सारी त्यारी मुकमल है तो देर की तो कबजे ही नहीं है ना ठीक है अजीब आख बताई तूम्ही हमारे आख के दस्तूर है बहीं और अगर तूना को बंदूख ही ना चलाने आती हो तो तो इसका कोई दोस निचाना लगा लेगा लेगा परता अबबाजान की जादी पर क्या हुआ था तारा दिन पर आध बैती गहीं तो एक अबबाजान का न निचाना कर जाता है चंद कैसी दूस एक दरख था उस तक पर फाइड नी कर सके थे और सिकंदर का निचाना कैसा है अफ तो यह रवाची लिए अचानक तुम्हारी शादी का प्रोग्रम कैसे बन रहा क्योंकि अचानक ही उसको चुटी मिली तो तो तुम इस्लामाबाद जाते हैं जाहिए तुम नहीं चाहती हो कर नहीं मैं तो चाहती हूं लेकिन तुम अपने मियाँ पर नजर रखना कि कोई और ना है ओड़े उसे तुम भी ना वीजी जी चिदरानी जी कह रहे हैं बाहराजे रसम करें हमारें तो चलो गुल्शल रखन करें नर्वे सो रही ह अबाहराजा ये तुम रहे हैं पर फूली होय। पाउ सकंदर कैसी चल लिये नौकरी शौकरी तुम्हारी बस याजी आला के शुकर वो तुम्हारी पता है तुम क्या कहने लगे हूँ मैंने तुम्हारी जमीन पांच लाख में रहन की थी और तुमने ये रकम मुझे दो साल में अदा करके अपती जमीन चुडानी थी लेकिन दस मेने में तुमने सिर्फ सतर हजार पैदा की है क्यों जी जी शाजी सतर हजार वो बात यह है तेको सकंदर भाव जिद मत करो तुम ऐसा करो ये जमीन मेरे ना कर दो बागी की रकम है ना मैं माफ कर दूँगा तुम्हे इस तरह तुम्हार किसम के अज़ाब सभी बाच चाओगी आँ नहीं शाजी मैं इस समीन पर किसी और का कफ़ा नहीं होने तुम्हार मैं तू आपसे एक साल की मजीद मौलत लेने हाँ था मौलत कैसी है जब कागज दो साल का लिखा है तो फिर मौलत का सवाल ही पैदा नही आपसे तुम्हारे पास चौदा महीने हैं सोच लो बड़ा वक्त होता है चौदा महीने सोच लो थी खुदा आफिस खुदा आफिस बिस्मिल्ला इग्रह्मन इग्रहीम कले के दीर दो इलाही आमीन मुबारद भार्भी पार्भी के वोड़तार जिरा वार। जाँतार झाल थाँतार कि दुक्ड़फ कि जाँतार जाँतार कि तुक़्र कि अनल रेतार कि वीन किया बहटिए तर आप बतायंगे जट आपने बलाया मुझे मैद सुम्हें बुलाइ मुझे यह भी आप हैं गता अकिस्ध्र में नहीं बताने तो तुम इस दबतर में रखने का क्या फ़ेदा मुझे बता हूँ जी सर क्या जी सर कुछ नी सर मैं जाओं सर मैं तुम्ही जाने के लिए ताई मायं ड्लफ ऑना नो सर वो हो ये बताओं कि यह रहिए सिकंदर के साथ नी सेर्फ सिकंदर बढ़ा चाधमी है सर मेरा दोस्त है ना। बहुत अच्छाद मी है इसलिए तुम्हे इस दफ तब में नजर आता है। तुम्हारा दोस्त है। इसलिए हर वक्त उसकी नौकरी को खत्रा रहता है। मैं तुम से यह पूछ रहा हूँ मुझे बो बताओ जो तुम एक दोस्त की हसियत से उसके बारे में जानते हो। सर हम दोनों एक ही फ्लैट में रहते हैं और वो तफसीलात वाइट खुरो जो मैं प्याने से जानता हूं समझें। समझ गया सर। आप उसकी जाती जिन्दगी के बारे में जानना चाते हैं ना। सर वो हमारे फ्लैट में ना एक ही बाथरूम है सर ये रोसबाट के ना शेफ बनाते हुए जोर जोर से गाने गाता है इसलिए मुझे देर हो जाती है। तुमारे बातरूम पे दर्वाज़ा नहीं है। है सर। तब फिर वो गाने क्यों गरता है। और स्टूपिड मैं तुमसे उसके गरबार के बारे में पूछ रहा हूं। सर। मैं दो दफ़ा उसके घर जा चुका हूं। आदा घर पका है और आदा कच्छा। ओ, कच्छा पका है। ओ, अबरार्ब! सर। मुझसे कोई ख़लती होगी सर। तुम एक स्टूपिड ना लाइको और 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 और। सर, अहमक और अहमक। यह एमक किसको कह रही हो तो। सर, आपको अपने आपको, अपने आपको सर। अच्छी ठीकि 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 ओखो यह राइबरार गबरों ने गबरों ने मुझे बताओ कि उसके कुछ खालदान के बारे में बताओ सर वो उसकी उसके वाले तो फौद हो गया है वालता है एक बेहन जिसकी शादी हो चुकी है और सिकंदर की सर वो सिकंदर की शादी के बारे में उसकी वालता बहुत परिशान रहती है सर लेकिन वो शादी से सख मफरत करता है मेरी तरह मेरा दोस्त है ना सर चीक है तुम जाओ बहुत बहुत कि आए तुमने थेंकियो सर क्या कुछीं सर कुछीं देखो को बड़ा शहर है रहने को मुनासिव जगा नई है मैं खुद अपने एक दोस के साथ रहता हूँ के अधाना है फिल आल ऐसा मुंकिन नहीं io आप जहाँ कहींगे मेरे हम्हारा यहारा मैंने कहा ना पेल आएसा मुंकिन नहीं है आखिर जल्दी किस बात किये अच्छा नहीं लगता लोग बाते करेंगे देखो गुल्चल मैंने आज तक लोगों की परवा नहीं की और मैं चाहूंगा कि तुम भी मत करो यह मेरी जिंदगी है इसे अपनी मर्जी से गुजारना मेरा हक है आप तो नाराज होगे अब अब यह मेरी अकैली की जिंदगी तो नहीं है न इसमें आप भी शामिलो के है पता नहीं पता नहीं कौन किसकी जिंदगी में शामिलो है मारहल मैं तुमेह अपने साइथ असलामाट फिलahu नहीं लिजा सकता तो पर कभ आप यह नोकरी छोड़ क्यों नहीं देते अबबाजी कि अबस आगे कुछ मत कहना अगर किसी के अबबाजी की मदद लेनी होती तो मैं कब का ले चुका होता अच्छा तो कुछ दे नौर रुक जाए नहीं मुझे कल हर सूरत पहुंचना है तुम फिलाल आराम करो मुझे अमाजी से कुछ बाप करने है तो क्या तुम सारी उमर गाउं में रहोगी पता नहीं है तो अबबाद लेगी तो इस्लामबाद लेजाए तो अगर उसको दासाल मुझे जगा ना मिली तो अगर उसको दासाल मुझे जब शादी ओजती तो अपने घार में अची दो अच्छी नहीं बेचने से ही इंकार कर दिया भाडवे गया तुमारा पारवालों का बटेरा मैं बात कर रही हूं अपने घर की सिकंदर गुल्शन को नहीं लेके जा रहा इस्लामबाद तो जाहर है अभी उसकी तैयारी नहीं होगी शादी भी तो हमने फौरी तो पर कर दिया ना उसको कभी भी नहीं लेके जाएगा नबो क्यों पूछलो उसी से और दब काहूस को ज़रा थोड़ा साथ अब देखो जबेदा अगर तुम इंसानियत की सोचो तो यह जो वटे सटे की शादियों का दस्तूर हमने चलाया हुआ है ना यह को अच्छी बात नहीं है गुल्शन की शादी सिकंदर से होना हमारी इज़त का मामला था अब तुम सोच रही हो कि मैं सकंदर को कोई धंकी दूँ तो ऐसा हर्गिस नहीं होगा अगर उनकी बेटी हमारे घर पर है ना तो हमारी बेटी भी अब उनके घर पर है तो क्या अगुल्शनसारी उमर इसलामाबाद नी जाई वह यह मुझे नहीं पता खाम का बात को भड़ाव मत बाउसर गंदर मैंनू बड़ा शाओ का इसलामाबाद देखने का सुना है वहाँ लोग काट ताफसर बहुते हुंदे या सुना है जी रहावल डैम ही बहुत दूंगा है इसलामाबाद का तू डूबना उसमा तेरे लिए तो पिंड का छपड़ी काफी या जिसमा माजना के होर महली हो जन दिया चौदी इसे कहें अपनी जुबान काबू में रखे जी वास दिल लगी काता तूसे मुनशीप पंबीरी चौदी साब इसका मेरा दिल लगी का कौन सा रिष्टा है नहीं आता कारलाव रिष्टा जलो बाक बाक बान करो अजुआ तक बूर्द के देशन भी पहाँना है तेरो आव भी आप कराव जाव कराव झाब याप अच्छाब मैं चलता हूँ अपना ख्याल रखना सरूर उचे कब भुलाओ कि तुमी कोई रहाइश का इंजाम होगा मैं पला लूंगा उसकी तो पॉन करना ख़त भी लिखना खिया हम क्योंई बदाइश गदा मैं गदाइश गदाइश गुनी गदाइशा गया गदाइशा गद्हाइश तर्टर में होगा गड़ाप गदाइश गड़ा यथिक पड़ागा गदाएश का दला है अभर आपकुन के साफवत है वालकुम बैक, हाउस्यो मदर? मदर? छीब ठीक है, अच्छी है, आप कैसी है? मैं बिलकुल छीद कितने दिनों के बाद आयाप? छीब फाइटेस पांच देन और मुझे इसलागा जैसे पांच हाथे गजर गए छीब? हमें अ मझेष्ट मिस्की आटने? मुझे कैसी अच्छी है थीब टरह्याचतर है ओकर वच्छी कर दे तो भर स्प्रश सजाध कbly प्रतस है थाथ नियुक्षा एक रात काना अगर हम बाहर खाये तो के सा रहेगा रात को लगिम मैं तो बहुत थका गाहूँ बहुत नंहें रहे जागा है लुग प्रॉब्लम, कल से हेरे कल तो चुटी है। संडिय हमी हेत्वार कि खाने की तो छुटी नहीं है न कल शाम साथ बजे नापको पिक कर लूँगी तो कि लेकिन आपको मेरा घर प्लाइट कैसे आपकी घर मोजुदकी में मैं अपरार कुरूप किया था तो कि कल शाम साथ बजे डन एक कर लूँ आपको तो मैं ची तरह से जान दियो कि मुझे लापरवा लोगों से चिर है यह सर तुमने बाद परहजी की और तुम बिमार होगी क्यों नहीं और क्या मैंने मुझे जूट बोलने वालों से सब्सक्राइब है कि खेड़ी ठीक ठीक है यह बताओ कि वह स्टॉक रिपोट लेया यह कि तरह वो बादी सापके पास सब्मेंट करा दी है कि तुम मुझे कुछ नर्विस लग रहे हो मैं और नहीं तो क्या मैं कोई और है इस कमरे में हुआ नो सर कि दिखिंशी टड़ी हो जो ुचे तो में वह ख लेवाला कॉंफीड़ा कंफेड़ स् thumbs नी लग रहा है कि मैंने तो तुम्हें बेंकॉख हों कि भीतरल यह तो तो कि मैंने वा था बांपकोड़ीन ने बिएज नुए लिह शायद कर लो तुमरे वाल्दा का क्या हाल है वाल्दा ठीक होंगी सर ठीक होंगी तुम मुझे कर जालिमाद में समझते हो यह सर नो सर नो तुम समझते हो क्योंकि तुमने पिछले महीने की शतर और और बीस तरीक को इस दफ तक एक जिम्हेदार शक्स के सामने मुझे बुड़ा ख़ती और भ्रान का है जो सर यौट सर मुझे सक्त नवरते नवरते का समलेंगे सर कर्स्मोह अर हलफों का इस मुल्प में पिछले 50 साल से इस्ते साल हो रहा है विज्व भुब मुझे यकीन नहीं आता हैं तुमने तुमने मुझे बुड़ा कहा ओके तुमने मुझे कि अधिकार प्राइट लेकिन तॉम ने मुझे फिरान क्यों कहा किया तुमने कभी फिरान देखा है नो सर तब मुझे देखो आ इम स्रॉरी सर वो सपर मैंने ये कर दूमेदारना बात के दियो कर मैंने सका है तुम मैं और शेन मिंदा हुसर आंप्राइट ओके ठीक है ठीक है लेकि सुनौ झायर से जो मैं नहीं हो वो मुझे नहीं कहारा है ओके साथ उसरे बेटो है थी और यारा बेटो नहीं हुसर बेटो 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 वो तुम शादी क्यों नहीं कर लेड़ा है? शादी या मैं? नो वे, सर. मैं तुम को इजासत दे रहा हूँ, तुम शादी कर लो. नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता. तुम्हें अब शादी कर लेनी चाहिए? सर, बाएक मामूली साद्मी हूँ, बला, मुझसे कौन करेगी शादी? मैं जानता हूँ, एक पागल सी लड़की है, जो तुम से शादी में इंट्रस्टेड है. सर वी लो तुम जानता हूँ, जो तुम से खाखदा तुम से वागी है, जो तुम शादी में शादी में इंट. झाल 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 झाल